राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको मकर संक्रांति के दिन एक अलग तरह का दान बताने जा रही हूँ। मकर संक्रांति से इस बार आप भी यह नियम लेवें। अगर आपने यह नहीं किया है तो इसे जरूर करें। इस नियम को लेने का क्या तरीका है, पहले हम उसे समझ लेते हैं। इस मकर संक्रांति पर आपको करना क्या है। आपकी अगर ननद, भांजी, भतीजी या छोटी बहन हो तो इस मकर संक्रांति पर किसी को भी एक को भोजन खिलाकर उसे तेल, कंघा, नहाने और कपड़े धोने का साबुन देवें। साथ ही साड़ी, ब्लाउज, पेटीकोट और दक्षिणा के रुपए देवें। फिर हर महीने नहाने की और कपड़े धोने की साबुन देवें। साथ ही आप जिसे भी यह भोजन खिला रहे हैं उसे यह बोलें कि वह पूरे साल आपका दिया हुआ ही तेल सिर में लगावें, आपका दिया हुआ ही नहाने का साबुन, कपड़े धोने का साबुन काम में लेवें। इस तरह पूरे साल तक आप उन्हें तेल और साबुन देते रहें। साल भर बाद फिर से मकर संक्रांति पर आप इसका उद्यापन कर दें, जिसमें फिर से आप उन्हें मकर संक्रांति के दिन घर बुलावें। घर बुलाकर उन्हें आप अपने ही बाथरूम में नहाने के लिए गर्म पानी देवें, सिर पर तेल लगाने के लिए तेल देवें, नहाने और कपड़े धोने का साबुन देवें और पहनने के लिए नई साड़ी, ब्लाउज और पेटीकोट देवें। नहाने के बाद फिर आप उन्हें भोजन खिलावें, तिल की चीज जरूर खिलावें। उसके बाद भोजन खा लेवें तो आप उन्हें एक नहाने की साबुन, एक कपड़े धोने की साबुन और सिर में लगाने का तेल, साथ ही एक नई बाल्टी और एक नहाने का डिब्बा देवें। इस तरह यह नियम एक साल तक चलता है। इस बार आप भी यह नियम लेवें। पहली संक्रांति पर भोजन खिलावें, फिर अगली संक्रांति पर इसका उद्यापन करें। इस नियम की संपूर्ण जानकारी यही है। आप किसी एक को भोजन खिलावें, ननद को खिला रहे हैं तो फिर पूरे साल ननद को तेल, साबुन आदि देवें। इस तरह पूरे साल आपको यह नियम निभाना है। पहले साल आपको भोजन खिला करके उन्हें सिर पर लगाने का तेल, नहाने और कपड़े धोने का साबुन देवें। साल भर तक आप तेल, साबुन आपको ही देना है। साल भर बाद फिर से मकर संक्रांति के दिन उन्हें घर बुला करके पहले खुद के बाथरूम में स्नान करावें। स्नान कराते समय उन्हें नहाने के लिए भी गर्म पानी देवें। सिर पर लगाने का तेल, नहाने और कपड़े धोने का साबुन भी आपका ही लगेगा।
पहनने के लिए नई साड़ी, ब्लाउज, पेटीकोट भी आपको ही देना है। उसके बाद उन्हें भोजन खिलाकर उनसे पाँव छूकर आशीर्वाद लेवें और फिर उन्हें एक तेल की शीशी, नहाने और कपड़े धोने का साबुन, एक बाल्टी और एक डिब्बा भी देवें। इस तरह से यह नियम पूरा होता है। अगर आपको इस नियम की जानकारी नहीं तो हो सकता है कि अन्य औरों को भी न हो, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी मकर संक्रांति के दिन इस नियम को करने की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।